जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, from a point P on a ground the angle of elevation of the top of a tower is 30 degree. If the tower is 100 metre high then the distance of the point P from the foot of the tower. यानी कि मुझे एक टावर दे रखा है ये, इससे मैंने एक पॉइंट देखा, मेरे को P पॉइंट देखा, और इस पॉइंट से अगर मैं इस, इस टावर को देखता हूँ तो एंगल जो बताया मुझे वो 30 डिग्री बताया है, और इसकी जो हाइट दे रखी है वो 100 मीटर दे रखी है। अब एग्जामिनर ने पूछा है कि भाई ये वाला मुझे डिस्टेंस चाहिए, तो मुझे एक चीज़ तो पता है कि ये 30 है तो ये मेरे पास कितना होगा आपका 60। क्यों? क्योंकि ये तो मेरा फिक्स है, ये 90 डिग्री होगा राइट एंगल ट्रायंगल में। अब देखिए अगर मुझे 30 के सामने वाली साइड दे रखी है, उसको अगर मैं रूट थ्री से मल्टीप्लाई करूं तो वो मेरी जो साइड आ जाएगी वो क्या आएगी, 60 के सामने वाली आ जाएगी, यानी कि इसकी वैल्यू आ जाएगी एक्स की वैल्यू। बट यहाँ ऑप्शन में तो है ही नहीं, तो करेक्ट आंसर तो इसका कहीं है, बट देखते हैं वैल्यू रख के देखते हैं कहीं वैल्यू तो नहीं रखी उसने। 100 इंटू में अंडर रूट थ्री की वैल्यू थी 1.732, तो इसको, इसको सॉल्व करेंगे तो 173.2 अप्रोक्स, यानी कि इसका आंसर जो आएगा वो ऑप्शन सी करेक्ट होगा। ओके, आइए इसको एक बार और देखते हैं। अगर इसको मैं लंबे से निकालना चाहूँ तो मेरे पास क्या देखा, परपेंडिकुलर यानी कि 100, बेस यानी कि एक्स इजकल टू में कितना हो जाएगा 10, और ये कितना होगा मेरा 30 डिग्री एंगल दिया हो मुझे, तो ये 100 अपॉन में एक्स हो जाएगा मेरे पास में, इजकल टू में टेन थर्टी क्या होगा मेरे पास में वन बाय में रूट थ्री हो जाएगा। इसको अगर इसको मैं क्रॉस करूँ तो एक्स इजकल टू में कितना होगा 100 और रूट थ्री, ये मेरे पास में इसका करेक्ट आंसर होगा। तो 100 की अगर आप वैल्यू रखेंगे 1.732 तो ये कितना आ जाएगा 173.2 अप्रोक्स, यानी कि ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।